गुफा के पास फटा बादल भारी बारिश के बाद बिगड़े हाला पहाणों से नीचे आया मलपा अब अब अनाथ गुफा के पास बादल फट्टें से फिलाल जानमाल का नुकसान नहीं लेकिन गुंड और कंगन इलाखे में लोगों से साफधान रहनी की अपीर जब किश्पी किश्टवार में बादल फट्टें से बड़ी तबाही साथ लों का शब बरामत पड़र इलाके को जादा नुकसान राहत पिली श्रिनगर और लोध्याना से किश्टवार पहुंची पैतालिस टी में एक दर्जन से जादा घरों को पहुंचा नुकसान उननिस लोग खायल करगिल में फ्लाश लट से हाखा कई लाकों में अच्छानक बढ़ा नदी का जलस्तर निमार्शन के देश में तूटा कुदरत का कहे लाउल्समती में साथ लोग की मौत निमार्शन बादल फटने और बारिश से 24 गंटों में 14 लोग की मौत कई टूरिस्ट शामिल घरों और गारियों को भारी नुकसान लगतार बारिश से शिमला कालका रेल रूट ठप ट्राक पर गिरा पेड़ पहाडों से आया मलवा उट्राखन में भारी बारिश और बार का कहर उत्तरकाशी में बढ़ कोट में रिमनोत्री हाईवे से सटे तीन स्कूलों में भरा पानी देरादूर में मुस्राधार बारिश से आईटी पार्क की सड़क बनी तालाब तेर्टी नजर आई कार रजोरी में भारी बारिश से फ्लाश लट सवाही दूंगी अगर्थी नदी पर बना पुल बहा हिमाशर के छेजलों के लिए बॉनसूर दुरा कलर्ड अर्तारस घंटे हो सकती है भारी बारिश हिमाशर के चमबा में मलबा साफ करते वक्त हार साज एसी भी मशीन के साथ लगा हैल पर पानी के साथ बह गया चमबा में चलती कार पर गिरे पत्थर मुश्टे से बची कार में सवार परिवार की जान रौतक पोड़े ये भारी बारिश छट काई खिस्ता गिरा धेरदुन्जे से ऐसर धारा जाने वाली सड़क का बड़ा हिसा बारिश में बहा चार अजार से जादा लोग फसे अर्याना के अमबाला में बार जैसे हलाग सड़क और घर में चारों तरफ पानी ही पानी गोहाना में बारिश ये प्रशासन के दाओं के खोली पोल सड़क पर दो-दो फीट तक जमा है पानी जारकन के गड़वा जिले में लगातार बारिश जिला मुख्याले के दानरों तथा यूरिया नदी में अच्छानक आई बार अम्रोहा में दो दिन से लगातार हो रही है बारिश 20 गाओं को जोडने वाले रास्ते पर तीन फीट पानी लखनों में मिले अलकाइदा की मॉड्यूल के जांच एनाई के हवाले 15 अगस को कई जगों पर धमाकी की साज़श 11 जलाई को लखनों के काफोरी में एक मकान से पकड़े गए दो संदिक्स प्रेशर को कर बम समेथ कई दस्तावेज बरामत यूपी 80S ने चलाया था संदिदों की गिरफतारी का उपरेशन जांच पर राजनेतिक पार्टियों ने उठाय थे सवाल यूपी के मुजफर नगर में बीती राग गास विसाफ से हड़कम केमिकल गुदाम में हुआ हाथसा वारिश का पानी केमिकल विसाफ में मिलने से चलते और तेजी से फेली जहरीली गास कई लोगों को हुई सांस की तकली मिशन 2024 के लिए ममता ने दी की तेज की मोचा बंदी सोनिया गांधी से की मुलकात राहूल भी रहे मौचूद राहूल सोनिया से मुलकात के बाद ममता बैंजी ने दिया विपक्षी एक्ता का हवाला बोली मोधी को हराने के लिए सब को आना होगा साथ 2024 के लिए दिल्ली में दीदी का बड़ा दावा बोली रचेगा इतिहास बीजेपी मजबूत है लेकिन विपक्ष होगा ज़ादा मजबूत प्रधानमंती पत की दावेदारी को लेकर ममता ने नहीं खोले पत्ते कहा मैं भविश नहीं जानती हालात पर करिंग का निर्भर सुन्य राहूल से मलाकात के बाद अर्विन के जवाल से भी मिली ममता अभिशेग बैन जी के घर पर हुई मुलाकात राहू के अगवाई में वपक्ष्ण दिया एक जुट्ता का संदेश सेना बोली सरकार ने पीठ पे खंजर भोका उसका मतलब वो इस मुद्धे पे अपोजिशन के साथ पुरी तरश से खड़ी है सोरिया गांधी से मुलाकात ममता बैन जी ने जासुसी कान को लेकर की चर्चा आगे की रननीती पर माथा पच्ची जासुसी कान को लेकर संसद में आज भी हंगामे के असार कल लोकसभा में विपक्ष्ण ने पर्चा फाड़ कर उड़ाया खेला होबे के लगे नारे लोकसभा में पर्चा फाड़ने को लेकर दफ सांसदो पर हो सकती है कारवाई सरकार ला सकती है निलंबन प्रस्ताव जासुसी कान को लेकर एंसीपी ने सरकार को घेरा सुप्या सुले बोले अपने मंत्री और अपनी बीवी बच्चों की कराई जासुसी यह हमारी पोजिशन सारी युनाइटेड ही है हम लोग साथ ही है और विपक्ष के सारे जो मुद्धे आप देश के सामने जो चुनावतिया है आप इसमें साथ रहना हमारी जिम्मेदारी है चुनाव पर चर्चा के लिए दिल्ली में यूपी के बीजेपी सांस्दों की बैठक सीम योगी समेथ सारे दिगज रहेंगे मौजूद दिल्ली में दो दिन तक चलेगी यूपी के बीजेपी सांतों की बैठग, बीजेपी अध्यक, जेपी नडड़ा भी होंगे शामिल राइस्तान बढ़ता जा रहा है गैलोट और फाइलेट की बीच विवास उलजानी को लेकर जैपुर में राइश रमारी गनादर किपूर सीम जगदीश चेटार ने कहा मैं कैबनेट में शामिल नहीं रहूगा खत्मोज अचतिसगर विदान सबानुचरवरा गति रोज सदनने स्वासमंत्री टीयस सिंग देव कोदी क्लीन चिट पहली बार भारत यात्रा पर पहुंचे अमेरिकी विदेश मंत्री आंटनी बलिंकन विदेश मंत्री एश जैशंकर से की मुलाकात नेसे अजी दोबाल से भी मिले अमेरिकी विदेश मंत्री दोनों देशों की बीच कई मुद्दों को लेकर बात चीत सिविल सुसाइटी की प्रतिविवियों से मिले अमेरिकी विदेश मंत्री कहा कॉमन है भारत और अमेरिका के लोकतांत्रिक मूल्य सीमा विवात के लेकर केंद्रे ग्रे सचिन ने असम और मिजोरम के अधिकारियों के साथ की बैठक अर्ट सैनिक बलों की तैनाती पर बनी बात असम मिजोरम की बीज इंसक जरब कर ड्रग माफिया से हो सकता है लिंक चल रही है जांच अंधनेश के अमरावती में टीडीपी और वाय साल कॉंग्रस के इकार करताओं के बीच भेडा पुलिस को करनी पड़ी मशक्कत इटावा में जर जमा को लिकर कॉंग्रस का प्रदर्शन नाशनल हाइवे पर सर्वेस रूट की धान की रोपाई की दिली सटे नोइडा में समाजवादी पार्टी के विरौध प्रदर्शन आजम खान की रहाई की मांग को लेकर हला वोड़ बुलन शेहर में आजम खान की रहाई के लिए मुहम समाजवादी पार्टी के कारकरता ने खून से लिखी चित्थी माराज के पूर्ग्रे मंत्री पर कसा सीब्याई का शिकंजा एक साथ राज के बारा ठीकानों पर शापे मारी मेरत में अम्बिलेंस कर्णियों के हताल से बढ़ी परिशानी प्रशासनिदी कारवाई की चिता में अश्विम बंगाल के हासी मारा एर बेस पहुंची राफाल की खेप एर चीफ माश्यों रहे मौचुल आरेस भर्ती परिक्षा में घुताले की जांच की मांग को लेकर जिन्जनू में बीजेपी का प्रदर्शन प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष के खिराफ नारे बासी की धुमदाम से की शादी लेकिन सस्राल वाले लगतार पैसे गाड़ी प्लॉट की कर रहे थे मांग रांची के बड़े बिल्डर्स के ठिकानों कर इंकम टाक्स की चापे मारी टाक्स चोरी को लेकर आक्शन विहार के दरहुना में साइक्ष चोरी के लजा में पीड सीट कर मजदूर की हत्याप पैसा लेने पहुचा था यह वक गोहाना में धादार हत्या से 54 साल की किसान की हत्या सुबा खेत में मिली लाश राहसान की सीकर में बन पड़ी हवेली में बारा साल के बच्चे की लाश मिलने सेरकंप हत्या कारूपी की रफ्तार बारबंकी ने सरक पर हाई वोल्टेज ड्रामा के जिससे भिड़ गई युवती दारोगा को दिया धपका बिहार के लखी सराएं में नश्ट की गई नशे की खेव करीब पच्च-पन-सो लीटर शराब पर प्रिशास ने चलाया बुल्डोसर टोकियो उलम्पिक से भारते ओकी टीम की तीसरी जी डिफेंडिंग चैंपिन आजंटीना को माद दे कर क्वारब फानल में बनाई जगह आजंटीना को भारक से टीम एक से रॉन्दा वरन, हरन्मन, प्रीत और विवेक निदागे गोल ग्रूप A में दूसरे नमबर पर है भारत जिपान के साथ 30 जुलाई को ग्रूप स्टेज का आखरी मुकाबला टोकियो में पीवी सिंदू का विजय अभ्यान जारी क्वारब फानल में बनाई जगह प्री क्वारब फानल में सिंदू ने सीधे गेंज में दर्श की जीट दिन्माक की मिया ब्लिच फेल्ट को 21-15, 21-13 से हराया तिरंदाजी में अतनु दाफ से भी प्री क्वारब फानल में बनाई जगह आज दगतार दो मुकाबलों में ताइपेई और कोरिया के खिलाडियों को हराया बॉक्सिंग के क्यानबे के लोवारग में भारग के सपीश कुमार की जीत जमेका के ब्राउन रिकार्डो को 4-1 से हरा का प्री कौर्ड फानल में पहुंचे महिला बॉक्सिंग के कौर्ड फानल में आज मैरी कॉम की कॉलंबिया की इंग्रिट वैलन्शिया से भिरत दोपेई सारे 3 बजे हुगा मुकाबला महिला बॉक्सिंग के 45 किलोग्राम वर में पूजा रानी कौरव फानल में पहुंची तिरंदाजी में दीपिका कुमारी ने भी अंतिम आठ में बगन बनाई चबागा आज भारत रुष्ट लंका करीच खिला जाएगा आखरी और निरनायक T20 मुकाबला सीरीज फिलाल एक-एक से बराबर LPG ग्राफों को रहा देने के लिए गास डिस्ट्रिब्यूटर्स चिनने की छूट सरकार ने संसद में दीजान कारे आएक उलाने से पहले 20,000 से एक्जेगिदिव्स की भठी करेगी पे-टियम, गूगल पे और फोन पे से मुकाबले की तैयारी उला की फाउंडर भाविश अगिवाल ने हुंडई और टेसला को ट्विटर पर दी नसीहत का इंपॉर्ट नहीं भारत में करे एक कार का उतपाद अप्रेल जुनते माई में तैसर स्वीजी बढ़ी आपल की कमाई 6 लाक करोड पर पहुंचा आखड़ा पकिस्तान ने तालिबान के कबजे वाली अफगान सीमा को फिर से खोला दोनों देशों के वीर शुरू आविया पार काइनपुर में एक दिन में निकले करोणा के 21 मरीज तीसी लहर की आश्रंग का बैंक्स में घ्राहक ने पैसे स्रक्षिर बनाने की त्यारी की डिपॉजिट इंशिलिन्स बिल को काबिनेट की मंजूरी पांच लाग तक रकम बिलकुल सेफ किसानों का कर्ज माफ करने की सरकार की नहीं कोई उजना 16,80,000 करों रुपए का है बकाया जान बूच कर कर्ज नहीं चुकाने वालों की संख्या में बढ़ोती है आप राधिक कारवाई शुरू कर सकती है सरकार मई के मुकाबले जून में FNCG की दिक्री 49 अश्रमलव 4 पीजदी बढ़ी अनलॉक में मॉल्स और दुकान से लोगों ने जम कर खरीदे पाकेट समान